पल भी पूरी की केस में एक बहुत जादा चौकाने वाली बात सामने आ रही है। आप सभी जानते हैं कि पल जो है 14 दिन की न्याई खिरासत में है यानि की जेल में है। ऐसे में जो मा है यानि की जो बच्ची की मा है वो अपने पास बेटी को रखेगी या पिता अपने पास बेटी को रखेगा। तो बेटी की कस्चिडी को लेकर ये सारी बहस और लड़ाई जगडे चल रही है जिसकी वज़े से पता ने इस तरीके के इजाम लगा है ये सारी बाते जो है पब्लिक डोमेन में पहली किया चुकी है लेकिन अब सोर्स ने जो बच्ची की मा है उससे जुड़े एक व्यक्ति ने बहुत बड़ा खुलासा किया है और ये खुलासा है कि अगर पुलिस ये कहती है कि उनके पास पल के खिलाब सबूत है तो बच्चे की मा का कहना है कि मुझे उन सबूतों के बारे में कोई जानकारी नहीं है यहां तक कि दो साल पहले जैसे ही ये बात पता चली जो मेडिकल टेस्ट बच्ची का हुआ था जब मेडिकल टेस्ट हुआ उस दोरान जो है पिता और पुलिस दोनों मौझूद थे उस मेडिकल रिपोर्ट को भी इस बच्ची की मा के हाथ में नहीं सौपा गया है यानि कि दो साल कुरानी मेडिकल रिपोर्ट भी बच्ची की मा के पास नहीं है और बच्ची की कस्टेडी जो है वो मा के पास आ चुकी है लेकिन उसके बावजूद पिता ये चाहता है कि बच्ची की कस्टेडी उसके पास वापस आ जाए और इसलिए इस तरह के इल्जाम लगा जा रही है तो ये जो खुलासा हुआ है ये अपने आप में बहुत जादा चौका आने वाला है कि परल के खिलाफ पुलिस के पास जो सबूत है उसके बारे में मा को ही नहीं बताया गया है यानि कि मा को इस बात की जानकारी ही नहीं कि उसकी बेटी के साथ अगर किसी ने छेरशार की है और उसी के आरोप में उसे गिरफतार किया जा रहा है तो क्या ऐसे कोई सब्वूत थे जो ये साबित करते थे कि उसकी बेटी के साथ ऐसा हुआ तो आप सोचें कि क्या वाकई में एक मा को इस डिटेल की बारे में भी जो है नहीं दी गई, मेडिकल रिपोर्ट नहीं दी गई, पुलिस वालों ने भी नहीं दी, पिता ने भी नहीं बताई, यहां तक कि उस मेडिकल रिपोर्ट के अलावा जो प्रूफ का दावा पुलिस कर रही हैं उस बारे में भी मा को जानकारी नहीं और वाकई में यह बात जो है अपने आप में काफी जादा चोका देने वाली है